क्वेस्टन नंबर 6 अब दहेंगे कि यह मागनेटिक फिल्ड से रिलेटेड है जब एक किसी चार्ज पार्टिकल को किसी एक्स्टर्नल मागनेटिक फिल्ड में इलेक्टरिक फिल्ड में रखा जाता है तो उस पर इलेक्टरो मागनेटिक फिल्ड लगता है अगर पार्टिकल की वेलोसिटी मागनेटिक फिल्ड के परपेंटिलर हो कोई इलेक्टरिक फिल्ड नहीं हो तो चार्ज पार्टिकल जो है सरगलर पाथ कोलो करता है अगर यह मागनेटिक फिल्ड और उसकी जो वेलोसिटी है चार् है इसमें electrifil magnetic field दोनों है कहा गया है पार्टिकल of mass m and charge q has an initial velocity v is equal to v not j के मतलब जो charge पार्टिकल है उसकी initial velocity है y direction में सपोज पार्टिकल यहां पर है और इसकी जो velocity है वो है y direction तो यह कहा गया if an electric field e is equal to e not i cap and magnetic field b is equal to b not i cap act on the particle मतलब कि electric field जो है वो भी x direction में है और magnetic field भी x direction में है ऐसा कहा गया तो हमें बताना है its speed will double after a time उसका speed सूर्व में भी नॉट है उसकी velocity जो है उसका speed जो है और 2 भी नॉट कितनी देर बाद हो जाएगा वो हमें time बताना है तो ऐसा case जो है आपने पढ़ा होगा है ना हमारे video lecture में भी है उसमें क्या होता है कि अगर इस type का connection बन रहा हो तो particle helical path पर चलता है और चुकि यहां पर electric field है तो उसको accelerate करेगा इस direction में तो उस helical path का जो peach है वो धीरे धीरे increase होगा कुछ इस type का path follow करता है चार्ज पार्टिकिल ऐसे है ना यह x-axis को touch करता हुआ जो है spring जैसा कुछ यह चलेगा पार्टिकल है ना तो इस case में क्या होगा कि पार्टिकल जो है y-z plane में circular motion करेगा y-z plane के इस plane के parallel circular motion कर रहा होगा जबकि इधर electric field है तो इधर क्या operation आएगा इधर भी velocity आए इधर भी displacement होगा तो इस velocity और magnetic field की वज़से जो है यह circular path flow करेगा इस electric field के वज़से वो इधर आएगा तो ऐसे घूमते हुए यह इस तरह से इधर आगे बढ़ेगा तो यह वाली जो velocity है जो y-z plane में है वो change new change नहीं होती मतलब की velocity मोटी है उसका magnitude चेंज नहीं होता उसका direction change होता है magnitude change नहीं होता यह ना speed change नहीं होता velocity होती है क्योंकि उसका direction change होता है तो इस y-z plane में speed fixed रहेगा यह लेकिन इस direction में speed जो है वो धीरे जीरे बढ़ रहा होगा क्योंकि इधर electric field है magnetic field work नहीं करता magnetic field का जो force है वो y-z plane में लगेगा y-z plane के parallel लगेगा तो ये work नहीं करता तो इधर वाले velocity नहीं बदलेगी लेकिन electric field work करता है तो इधर वाले velocity बदलेगी तो किसी भी instant पर दो तरह की velocity आ सकती है है ना इस particle की net velocity हम लो लिखेंगे तो एक आएगा y-z plane में है ना एक y-z plane में होगा और x direction में होगा एक तो ठीक चुकि दोनों mutually perpendicular होगे तो जो हमें speed निकालेंगे ये velocity का magnitude निकालेंगे वो निकालेंगे कुछ इस तरह से v naught square ये y-z plane वाला हमेंसा speed v naught रहेगा और x direction वाला सपोज x direction में ये है vx square square का root ऐसे निकालेंगे magnitude अब net speed जो है कहा कि initial वाले के double करना है ये 2v naught हो गया square कर जते हैं इधर भी और इधर भी है ना तो यहां से यह हो जाएगा 4v naught square v naught square plus vx square तो vx का जो value आएगा वो आजाएगा root 3 v naught हमें पता है कि जो vx होता है वो होगा ux plus ax into t simple kinematic से लगा सकते हैं अगर acceleration constant है यहां पर acceleration constant है final velocity जो है वो हमें बताना है यह आएगा root 3 v naught initial velocity x direction में नहीं था सारा velocity y direction में था तो initial velocity x direction में 0 और acceleration x direction में आएगा electric field की वज़े से electric force qv naught divided by mass यह acceleration आएगा x direction में into t तो यहां से हम लोग t का value निकाल सकते हैं कि इतने time के बाद जो x direction में velocity होगी वो root 3 v naught होगी टोटल velocity जो है वो 2 v naught होगी तो यहां से time का जो value आएगा वो आएगा root 3 m v naught divided by q e naught है ना तो देखेंगे यह जो option है वो third वाले में दिया गया है है ना root 3 m v naught by q e naught जो जो ह स्क्ला Yoा जो जो सप्क्वाय है । जो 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 एक एक लूश की बाद आएगार जो जो एक बाझान किर से यहां स्क्ता है है कि तो आएगा है रख्या है